सेक्टर पर नजर डालते हैं। शुगर शेयरों में जोरदार तेजी है। तेजी तेजी के पीछे के ट्रिगर्स क्या है, पूरी डिटेल्स लेकर अब हमारे साथ विश्वमोहन जुड़ चुके हैं। विश्वमोहन, बताएं कौन से ट्रिगर्स है जिसके चलते शुगर शेयरों में तेजी दिखी है?
देखिए, शुगर शेयरों और शुगर मिलों के लिए तो अच्छी खबर है ही, और लगातार ये पूरे सेक्टर में सब कुछ मीठा मीठा चल रहा है। इस पूरे वैल्यू चेन से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं सबके लिए ये फायदेमंद अभी साबित हो रहा है, क्योंकि अगर आप शेयर होल्डर्स देखें तो शेयर चल रहे हैं, उनको फायदा हो रहा है। मिलों को कोई दिक्कत नहीं, कैश फ्लो उनका बेहतर हो चुका है एथेनॉल पर फोकस की वजह से। अगर ग्राहकों के लिहाज से देखें तो उनके लिए भी दाम नहीं बढ़े हैं, पॉलिटिशियंस के लिए भी चिंता खत्म हो चुकी है और किसानों को भी सही समय पर भाव मिल रहा है। अब बात करते हैं सेक्टर को लेकर कि सेक्टर में ये तेजी क्यों है, क्योंकि एथेनॉल पर लगातार यहाँ पर फोकस बना हुआ है और अब खबर आ रही है कि 2022-23 के बाद अब पहली बार एथेनॉल की कीमतें बढ़ाई जा सकती है। तीनों जहां से एथेनॉल करते हैं, शुगर, शुगर जूस की अगर बात करें, बी मोलासेस और सी मोलासेस, तीनों के प्राइसेस यहां पर बढ़ाने पर विचार चल रहा है। एथेनॉल के अगर टारगेट की अगर बात करें तो सरकार जो टारगेट 2030 तक 20% ब्लेंडिंग का लक्ष्य सरकार ने तय कर रखा था, उसे 2025-26 तक ही पूरा होने की उम्मीद है। हम 13% ब्लेंडिंग को क्रॉस भी कर चुके हैं। पीएमओ में पिछले ये हफ्ते 10 दिन पहले एक बैठक हुई थी जहां पर डीजल में भी अब एथेनॉल ब्लेंडिंग पर विचार हो रहा है, उसको लेकर भी चर्चा हो रही है। ट्रायल रन पहले भी हुआ था, आगे भी ट्रायल रन होगा। फिर से शुगर की जो एमएसपी है, जिसे मिनिमम सेलिंग प्राइस कहते हैं चीनी के लिए, वो भी बढ़ाने पर विचार चल रहा है। 2019 के बाद पहली बार वो भी बढ़ाया जा सकता है। तो ये सारी खबरें अच्छी है। साथ ही दाम लगातार ऊपर की तरफ बढ़ ही रहे हैं, चाहे वो इंटरनेशनल मार्केट में हो और घरेलू बाजार में भी। इंटरनेशनल मार्केट में भी अब धीरे धीरे दाम फिर से ऊपर की तरफ जाने शुरू हो चुके हैं। अब बात कर लेते हैं कंपनियों के लिहाज से। बलरामपुर चीनी को आप देखें तो ये रिकॉर्ड ऊंचाई पर है। पिछले एक साल का ही अगर प्रदर्शन देखें तो जबरदस्त तेजी के दौर से बलरामपुर चीनी है और सबसे सेकेंड सबसे बड़ा प्लेयर है एथेनॉल उत्पादन में, और वहां पर लगातार कंपनी का परफॉर्मेंस आप देखें, पहली तिमाही के जो नतीजे थे उसमें वॉल्यूम और रियलाइजेशन फ्रंट पर दोनों में काफी सुधार दिखा था और कंपनी यहाँ कैपेसिटी भी बढ़ा रही है। तो ये सारे फायदे कंपनियों को दिख रहे हैं। सभी कंपनी, कौन-कौन सी ऐसी कंपनियां जो एथेनॉल प्रोडक्शन में लीडिंग कंपनियां जो उसके बारे में बता दूं तो सबसे बड़ी कंपनी है श्री रेणुका शुगर। जब अगर उनके अगर एथेनॉल उत्पादन की अगर बात करें तो 1250 किलो लीटर वो प्रतिदिन की उनकी क्षमता है। उसके बाद बलरामपुर चीनी, फिर बजाज हिंदुस्तान आता है, फिर त्रिवेणी और, और डालमिया शुगर जैसी कंपनियां हैं। तो कुल मिलाकर कहें तो अभी फिलहाल माहौल शुगर कंपनी के लिए काफी पॉजिटिव दिख रहा है। देखते हैं आगे सरकार किस तरह से फैसले लेती है, इथेनॉल के दाम बढ़ती है तो डेफिनेटली आगे और फायदा होगा।
बिल्कुल, कई सारे पॉजिटिव ट्रिगर्स हैं जिसके चलते सेक्टर में आज काफी मिठास दिखी है। इथेनॉल प्राइसेस बढ़ सकते हैं, शुगर की कीमतें बढ़ सकती है, जिसके चलते पूरा सेक्टर आज फोकस में है। इसी सेक्टर पे स्टॉक स्पेसिफिक टेक्निकल आइडिया भी ले लेते हैं। नागराज, शुगर सेक्टर से कोई स्टॉक स्पेसिफिक ट्रेडिंग आइडिया निकल कर आ रहा है?
जी हाँ, शुगर सेक्टर से Triveni Engineering एक स्टॉक है, अच्छा खासा एक अपसाइड ब्रेकआउट देने की कोशिश की है। कई दिनों से एक कंसोलिडेशन मोमेंट था, अराउंड 430-35 के आसपास एक स्ट्रॉन्ग हर्डल बना हुआ था, उसका एक डिसाइसिव एक अपसाइड ब्रेकआउट दिखने को मिला है। करंटली अराउंड 450 के आसपास ट्रेड हो रहे हैं। मेरे ख्याल से ये अपसाइड मोमेंटम जारी रहेगा नियर टर्म में और उसका अपसाइड जो नेक्स्ट रेसिस्टेंस है 495 का रह सकता है।
तो Triveni Engineering पर ये राय, शुगर सेक्टर में आज काफी एक्शन दिखा है। एक।